जय हिंद दोस्तों, जो मेंस की सीरीज़ हमने स्टार्ट करी हुई है उसका आज सेकंड पार्ट है। अगेन कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से रिलेवेंट हैं, उनको हम लोग डिस्कस करेंगे। पहला क्वेश्चन ये है कि उत्तराखंड में महिलाओं का स्टेटस क्या है, महिलाओं की स्थिति क्या है और महिलाओं के वेलफेयर के लिए, महिलाओं के उत्थान के लिए सरकार के द्वारा, उत्तराखंड सरकार के द्वारा, राज्य सरकार के द्वारा कौन सी विभिन्न योजनाएँ जो हैं वो चला जाए चलाई जा रही हैं। ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे में आ सकता है विमेन को लेकर। एग्जैक्ट ऐसा नहीं आएगा तब भी इस जो मैं आपके साथ डेटा शेयर करने जा रहा हूँ, जो स्कीम्स शेयर करने जा रहा हूँ, उनको आप फिट कर सकते हैं। इसके अलावा जो पेपर थ्री है जिसमें सोशल इश्यूज़ के कुछ टॉपिक्स आते हैं, उसमें भी ये पूछा जा सकता है और जो इकोनॉमिक्स का सेक्शन है उसमें भी ये चीज़ें जो हैं ये क्वेश्चन आ सकते हैं। आ, सबसे पहले कुछ फैक्ट्स को हम लोग देखते हैं, क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चंस में जब भी आए कि फलाने का स्टेटस क्या है तो कुछ हमें फैक्ट्स या जो डेटा है उसके साथ अपना आंसर शुरू करना चाहिए, क्योंकि एक लेमन लैंग्वेज में कोई भी कुछ भी लिख सकता है और पॉइंट्स रेलिवेंट होते हैं। जैसे कि अगर इसी क्वेश्चन को मैं आपको बोलूं लिखने के लिए तो नॉर्मली सभी लोग लिख देंगे कि उत्तराखंड की जो विमेन हैं otherwise they are very active, लेकिन फिर भी उनका जो लिटरेसी रेट है वो कम है, या फिर उनका जो एम्प्लॉयमेंट रेट है वो कम है। More number of women they are unemployed. आप ये लिख देंगे कि विमेन जो हैं वो रूरल एरियाज़ में ज़्यादा रहती हैं क्योंकि माइग्रेशन से जो पुरुष हैं वो तो बाहर निकल जाते हैं, महिलाएं गांव में रह जाती हैं और कई प्रॉब्लम। पर ये ठीक है, अपने आप में आंसर ठीक रहेगा, लेकिन अगर आप अपने आंसर को फैक्ट्स या डेटाज या नंबर से सपोर्ट नहीं करेंगे तो शायद मार्क्स उतने ना मिल पाए। हमारा पर्पस क्या है कि हमें हर पेपर में सिक्सटी परसेंट प्लस स्कोर करने का एक टारगेट रखना है। तो कुछ डेटा है, कुछ फैक्ट्स हैं, ये मैं आपके साथ ये जो पीडीएफ भी शेयर कर दूंगा पीडीएफ फॉर्मेट में टेलीग्राम ग्रुप पे, ताकि आप अगर डेटा नोट करने में आपसे मिस हो जाए तो आप वहाँ से इसको नोट कर लीजिएगा। इसके अकॉर्डिंग जो है वो पूरी जो देश की आबादी है उसकी लगभग लगभग वन परसेंट महिलाओं की आबादी जो है वो उत्तराखंड में रहती है। उत्तराखंड की महिलाएं जो हैं वो हमेशा ही सोशल और इन्वायरमेंटल मूवमेंट्स में काफ़ी एक्टिव रही हैं। कई ऐसे मूवमेंट्स के नाम हैं या कई ऐसे मूवमेंट्स रहे हैं जहां पर महिलाओं ने बहुत अच्छा योगदान दिया है। हालांकि उनका लिटरेसी रेट जो है पुरुषों की तुलना में काफ़ी कम है। पुरुषों का लिटरेसी रेट 88.33 है और महिलाओं का जो लिटरेसी रेट है उत्तराखंड में 70.70% है, यानी कि 17.63% का गैप है। ये दिखाता है कि किस तरीके से महिलाएं जो हैं पुरुषों की तुलना में शिक्षा के क्षेत्र में पिछड़ी हैं। इसी तरीके से देखा जाए तो सेक्स रेशियो भी बहुत अच्छा नहीं है, 963 फीमेल्स पर थाउजेंड मेल्स हैं। और अगर हम बच्चों की उसमें देखेंगे तो ये सिर्फ 886 तक रह जाता है। अगेन वेरी डिसअपॉइंटिंग फैक्ट कि सेक्स रेशियो में भी उतना अच्छा नहीं हो पा रहा है। हालाँकि ये बात दूसरी है कि कुछ जनपदों में ये जो सेक्स रेशियो है वो सौ से ऊपर है, फेवरेबल है, लेकिन इसके बावजूद ओवरऑल देखा जाए तो राज्य में ये उतना बेहतर नहीं है। इसी तरीके से विमेन की हेल्थ के बारे में अगर हम बात करेंगे तो आ, सिर्फ 54.3 परसेंट विमेन ही हैं जो परिवार में हेल्थ रिलेटेड जो निर्णय होते हैं उनमें उनका कोई योगदान होता है। नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे की रिपोर्ट के अनुसार ये जो आंकड़ा है वो प्रस्तुत किया गया है। इसी तरीके से देखा जाए बाकी जो इश्यूज होते हैं उनमें भी महिलाओं का जो योगदान है, जो डिसीजन मेकिंग है वो काफ़ी कम है। इसके अलावा उनको जो बर्थ के टाइम पे असिस्टेंस है वो काफ़ी कम मिल पाता है। सिर्फ 45.8 percent birth are assisted by traditional birth attendant. सोच लीजिए, यानी कि 45 परसेंट एक बड़ा नंबर है। इसको लेकर काफ़ी एक पॉलिटिकल एजिटेशन भी हुआ था कि किस तरीके से दूर दराज के एरियाज़ में हेल्थ फैसिलिटीज़ ना होने की वजह से प्रेग्नेंट महिलाओं को काफ़ी जो दिक्कतें हैं सामना करना पड़ता है, राइट। इसी तरीके से 45.2 परसेंट वीमेन जो हैं वो अनीमिया का शिकार भी हैं। तो इस तरीके से देखा जाए तो काफ़ी बुरी स्थिति में उत्तराखंड की महिलाएँ हैं। इसके बावजूद कि यहाँ की महिलाएँ हमेशा ही राज्य से जुड़ी हुई समस्याओं को लेकर यहाँ के सामाजिक जो परिवेश है, सामाजिक स्थिति है, यहाँ के जो एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स हैं, पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स हैं, चाहे वो उत्तराखंड राज्य को बनाने का आंदोलन रहा हो, उत्तराखंड की मूलभूत जो समस्याएँ हैं उससे जुड़ा हुआ आंदोलन रहा हो, यहाँ की राजनीति रही हो, महिलाओं का योगदान बहुत ही बेहतर रहा है। लेकिन इसके बावजूद महिलाओं की जो स्थिति है वो रिफ्लेक्ट नहीं होती है। आपको एक मैं और भी आइडिया दूँगा कि इसमें से एक वो भी एक्ट करिएगा, एक एक फिगर ऐड कर लीजिएगा कि कितनी परसेंट विमेन जो हैं वो यहाँ की लेजिस्लेटिव बॉडीज़ में हैं, यानी कि विधानसभा में कितनी महिलाएँ हैं, कितनी प्रतिशत महिलाएँ हैं, और हमारी जो बाकी लोकल बॉडीज़ हैं, हालाँकि उत्तराखंड में फिफ्टी परसेंट विमेन रिजर्वेशन है, तो जाहिर सी बात है कि उनका जो स्तर है बाकी लोकल बॉडीज़ में तो फिफ्टी परसेंट के आसपास होगा, लेकिन विधानसभा में उनका जो परसेंटेज है वो काफ़ी कम है। देखते हैं उनके लिए क्या-क्या योजनाएँ सरकार के द्वारा बनाई गई हैं। एक योजना है नंदा देवी कन्या योजना। इस स्कीम का एक और नाम भी है हमारी कन्या हमारा अभिमान। ये स्टेट गवर्नमेंट की योजना है जिसमें कि बच्चों की, खासकर गर्ल चाइल्ड की एजुकेशन के लिए फाइनेंशियल सिक्योरिटी दी जाती है। दिशाएँ एक करियर काउंसलिंग प्रोग्राम है एडोलेसेंट गर्ल्स के लिए, जिसमें स्कूल स्तर पे उनको करियर ऑप्शंस के बारे में जानकारी दी जाती है। मुख्यमंत्री महालक्ष्मी योजना है ये, सीएम महालक्ष्मी योजना भी कहते हैं इसको। इस महालक्ष्मी योजना में एक किट दी जाती है प्रेग्नेंट विमेन को, लैक्टेटिंग मदर को, ताकि जो, जो सपोर्ट है बर्थ के टाइम पे वो उनको मिल पाए। ये पहले दो बच्चों के लिए दी जाती है। इसके अलावा गौरा देवी कन्याधन ग्रांट है, ये फाइनेंशियल असिस्टेंस मिलता है पचास हज़ार रुपये का किनको, ऐसी गर्ल्स को जो एस सी, एस टी या बी पी एल फैमिलीज से हैं, राइट, और जिन्होंने बोर्ड की जो शिक्षा है वो प्राप्त की है। इसी तरीके से महिला उद्यमी विशेष प्रोत्साहन योजना है, जिसमें 25 लाख रुपए तक का जो लोन है ना उस पर सब्सिडी मिलती है, अधिकतम 25 लाख रुपए या फिर 25% विमेन एंटरप्रेन्योर को। ये महिला उद्यमी जो हैं वो आगे आएँ, उस उद्देश्य के को ध्यान में रखते हुए ये योजना बनाई गई है। 2015 से ये योजना जो है वो लागू की गई है, तो ये एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है। इसके अलावा उत्तराखंड महिला समेकित योजना, ये एक इंटीग्रेटेड स्कीम है उत्तराखंड की महिलाओं के लिए। इसके तहत एक सोसाइटी का निर्माण किया गया है, registered society, department of women empowerment और चाइल्ड डेवलपमेंट के अंडर, और इस सोसाइटी के माध्यम से ऐसे एनजीओ या सेल्फ हेल्प ग्रुप जो महिलाओं से जुड़े क्षेत्रों पर कार्य कर रहे हैं उनको फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड कराया जाता है। तो एक तरीके से ये कोई स्पेसिफिक गोल नहीं है, ओवरऑल महिलाओं से जुड़ी हुई जो बहुत सारी चीज़ें होती हैं, चाहे महिलाओं की हेल्थ को लेकर हो, महिलाओं की एजुकेशन को लेकर हो, उनको, उनको उसनो, उनको बिजनेस को सपोर्ट करना हो, उन, उनकी जो स्किल डेवलपमेंट ट्रेनिंग हो, तमाम तरीके की जो उनकी आवश्यकताएँ होती हैं, उन सभी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए ये एक अम्ब्रेला स्कीम है, उत्तराखंड महिला समेकित योजना। एग्जाम में हो सकता है कि इसी को लेकर ही जो क्वेश्चन है वो अलग से पूछ लिया जाए। तो होता क्या है, इस, इस, इस योजना के तहत एक सोसाइटी, रजिस्टर्ड सोसाइटी जो है वो स्टैब्लिश की गई है और उसके माध्यम से फंड जो है वो मोबिलाइज करे जाते हैं किनको, एन जी ओज़ को और सेल्फ हेल्प ग्रुप को, ताकि वो महिलाओं जो विभिन्न क्षेत्रों में जो ये एन जी ओ काम कर रहे हैं तो वो जिस क्षेत्र में वो कार्य कर रहे हैं वहाँ से जुड़ी महिलाओं को वो सहायता दे पाएँ। क्या क्या करेंगे, विमेन को सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के लिए ट्रेन किया जाएगा, जेंडर रिलेटेड इश्यूज़ को लेकर अगर वो काम कर रहे हैं एन जी ओज़ तो उनको सपोर्ट किया जाएगा। इसके अलावा पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस में विमेन की भागीदारी बढ़ाने के लिए काम किया जाएगा।
टेक्नोलॉजी थोड़ा सा इंट्रोड्यूस की जाएगी ताकि जो छोटे मोटे काम महिलाएँ हाउस होल्ड एक्टिविटीज़ में करती हैं तो उसको रिप्लेस किया जाए टेक्नोलॉजी से। इसके अलावा एनर्जी के जो सोर्सेस हैं, कुकिंग जो सोर्सेस हैं वो लोगों तक पहुँच पाएँ, यानी कि गैस वगैरह पहुँचे। इसी तरीके से बाकी जो लीगल प्रोविजंस के बारे में उनको जानकारी देना हो, उनके राइट्स को लेकर जानकारी देना हो, स्किल डेवलपमेंट की ट्रेनिंग करवानी हो या फिर कुछ रिसर्च वगैरह, एवेल्युएशन, रिसर्च डॉक्यूमेंटेशंस हो, तो इस प्रकार के तमाम क्षेत्रों से जुड़े हुए एनजीओज़ को और सेल्फ हेल्प ग्रुप को इस योजना के तहत फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करा जाता है। अगला हमारा क्वेश्चन है कि उत्तराखंड में एमएसएमई सेक्टर का क्या योगदान है और सरकार के द्वारा एमएसएमई सेक्टर को लेकर क्या योजनाएँ बनाई गई हैं। Again very very important question, और मुझे लगता है कि ये क्वेश्चन तो शायद आएगा ही आएगा, कहीं ना कहीं किसी ना किसी जगह तो ये फिट होगा ही 16 मार्कर में। और मुझे लगता है कि आप लोगों ने इसको तैयार कर लिया होगा जो भी एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, बट स्टिल फिर भी मैंने ये क्वेश्चन इसमें इंक्लूड किया है क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है और मैंने बहुत समराइज वे में इसको मैं आपके सामने लेकर आया हूँ एक जगह पर, ताकि आपके लिए याद करना जो है वो आसान हो पाए। तो उत्तराखंड में इस समय 58,040 रजिस्टर्ड एमएसएमई हैं, है ना, 31 जुलाई 2021 तक। और ये 58,000 रजिस्टर्ड एमएसएमई यूनिट 4 लाख लोगों को एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करते हैं। ये जो एमएसएमई है मुख्य रूप से हरिद्वार, देहरादून, ऊधम सिंह नगर और पौड़ी जिले में स्थित हैं। ये टॉप 4 डिस्ट्रिक्ट्स हैं जहां पर अधिकतर एमएसएमई लोकेटेड हैं। इसके अलावा एमएसएमई के बारे में ये भी कहा जाता है कि एमएसएमई जो है वो महिलाओं और पुरुष दोनों को एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड कर रहा है। और कोविड टाइम पे जो रिवर्स माइग्रेशन की सिचुएशन हुई है उस सिचुएशन में एमएसएमई सेक्टर जो है वो एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है। सरकार के द्वारा ऐसी बहुत सारी योजनाएं बनाई गई हैं जिससे कि रिवर्स माइग्रेशन का लाभ उठाया जाए, क्योंकि इतने सारे जो लोग आए हैं आ, आ, अन्य राज्यों से या देशों से भारत वापस अपने उत्तराखंड के गाँवों में, तो सरकार का मानना है कि ऐसे लोगों को अगर हम एमएसएमई के माध्यम से जोड़ें, उनके पास ऐसे ऑप्शंस दें कि वो अपना स्वरोजगार स्थापित कर पाएँ छोटा, तो ये बहुत अच्छी चीज़ होगी। इसके अलावा उत्तराखंड के लिए उत्तराखंड के लिए एमएसएमई और भी इम्पॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि उत्तराखंड की जो टोपोग्राफी है और उत्तराखंड की जो जियोग्राफिकल लोकेशन है वो अलाउ नहीं करती है कि बहुत बड़ी इंडस्ट्रीज़ जो हैं वो इस्टेब्लिश हो पाएँ। तो कुछ जो मैदानी जनपद हैं उनको अगर छोड़ दिया जाए तो अधिकतर जो जनपद हैं वो पर्वतीय जनपद हैं और उन पर्वतीय जनपदों में बड़ी हैवी इंडस्ट्रीज़ लगाना ज़ाहिर सी बात है फिजिबल नहीं है। तमाम तरीके की दिक्कतें होती हैं, उतना अच्छा ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम नहीं होता है, उतना बड़ा लैंड जो है वो नहीं मिलेगा, वर्कफोर्स वहाँ नहीं मिल पाएगी, तमाम तरीके की दिक्कतें हैं। फॉरेस्ट लैंड है, जंगल काटने की इजाज़त नहीं होती है। तो उत्तराखंड जैसे हिली स्टेट के लिए वहाँ की टोपोग्राफी, ज्योग्राफिकल लोकेशन को ध्यान में रखते हुए एमएसएमई सेक्टर को बढ़ावा देना कई मायनों में ये यूज़फुल हो जाता है। ये हमारी हमारी जो सिचुएशन है उसके अनुसार है, ये माइग्रेशन रोकने की क्षमता रखता है, ये रिवर्स माइग्रेशन का लाभ उठाने की क्षमता रखता है। इसके अलावा एमएसएमई के माध्यम से हम अपने जो लोकल उत्पाद हैं या जो लोकल कला है, हस्तकला इत्यादि, उसको दुनिया भर में लेकर जा सकते हैं और राज्य के लिए अच्छा राजस्व एकत्रित कर सकते हैं। इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए सरकार के द्वारा एमएसएमई पॉलिसी 2015 जो है वो अनाउंस की गई है। और मैंने क्या किया है, पॉलिसी तो बहुत लंबी है, आपने भी देखा होगा, मैं उसको पॉइंट वाइज ले आया हूँ ताकि आप इनको रट लें। आठ नौ पॉइंट्स हैं और सीधा कॉपी में जाकर उतार दें। जहाँ क्वेश्चन देखें आप एमएसएमई पॉलिसी 2015, थोड़े से फैक्ट्स जरूर दीजिए और उसके बाद ये उठा उतार दीजिए। तो क्या क्या चीज़ें हैं, इनके मेन फीचर्स क्या क्या हैं। इंटरेस्ट पे सब्सिडी मिलेगी दस साल तक के लिए। इसके अलावा जितने भी तेरह ज़िले हैं उनको क्लासीफाई किया गया है ए बी सी डी इन चार ग्रुप्स में, और ग्रुपिंग के हिसाब से बेनिफिट्स जो हैं वो दिए जा रहे हैं। यानी कि ग्रुप ए में ऐसे क्षेत्र रखे जाएँगे जो बहुत ही दुर्गम हैं, यानी कि बिल्कुल पहाड़ी हैं, तो वहाँ पर जो सुविधाएँ हैं वो थोड़ी ज़्यादा दी जाएँगी। इसके अलावा फिजिकल इंसेंटिव्स दिए जाएँगे बहुत सारी एक्टिविटीज़ के लिए, एडवेंचर स्पोर्ट्स वगैरह इत्यादि इत्यादि के लिए। पाँच साल का जो जीएसटी लगेगा इन एमएसएमई के ऊपर, खासकर ग्रुप ए और बी के स्टेट्स में, उसको रीइम्बर्स कर दिया जाएगा, यानी कि उसको वापस कर दिया जाएगा। इसके अलावा एमएसएमई स्थापना के लिए अगर किसी प्रकार की भूमि खरीदने की आवश्यकता है, लीज पे लेने की आवश्यकता है, तो स्टैम्प ड्यूटी भी सौ प्रतिशत माफ़ हो जाएगी। इसके अलावा पाँच साल तक के लिए जो इलेक्ट्रिसिटी का बिल आएगा वो रीइम्बर्स हो जाएगा। इसके अलावा सिंगल विंडो क्लियरेंस भी मिलेगी, यानी कि अलग अलग दफ्तरों के चक्कर नहीं काटने हैं, एक ही जगह पर सारी जो क्लियरेंसेस हैं, चाहे वो लैंड की हो, फॉरेस्ट की हो, इलेक्ट्रिसिटी की हो, फायर की हो, सारी क्लियरेंसेस जो हैं वो एक ही जगह पर मिल जाएँगी। इसके अलावा इंफ्रास्ट्रक्चर सपोर्ट भी दिया जाएगा, यानी कि लैंड बैंक बनाया जाएगा, स्पेशल इंडस्ट्रियल एस्टेट्स बनाए जाएँगे, जहाँ पर बहुत सारी सुविधाएँ जो हैं, infrastructure facilities like bank, electricity, प्रोसेसिंग यूनिट्स, ये सब चीज़ें वहाँ पर इस्टेब्लिश की जाएंगी ताकि कोई भी व्यक्ति जो एमएसएमई सेक्टर में आना चाहता है वो इन सुविधाओं का लाभ उठा पाए। इसके अलावा विमेन एंटरप्रेन्योर के लिए भी खास योजना है। इसमें क्या है, 25% जो है वो कैपिटल सब्सिडी दी जाएगी, यानी कि जो लोन दिया होगा, लिया होगा उन्होंने, उसका 25% की उनको सब्सिडी मिल जाएगी, अधिकतम 25 लाख का। इसी तरीके से इंटरेस्ट जो है ब्याज, उस पर भी सब्सिडी उनको मिलेगी अधिकतम 5 लाख रुपए तक। तो ये महिला उद्यमियों के लिए एमएसएमई के तहत एक योजना जो है वो सरकार के द्वारा बनाई गई है। इसके अलावा कई और भी योजनाएं हैं जो इसी तरीके से एमएसएमई सेक्टर में, खासकर इसको ना एमएसएमई भी लिख सकते हैं आप। और अगर ये क्वेश्चन आ जाए कि कोविड नाइन्टीन के टाइम पे जो रिवर्स माइग्रेशन हुआ है, जिसे हम लोग ब्लेसिंग इन डिस्गाइज बोल रहे हैं, उस रिवर्स माइग्रेशन का बेनिफिट लेने के लिए या जो यूथ है उसकी हेल्प करने के लिए सरकार के द्वारा क्या-क्या स्कीम्स हैं, तो उसमें भी आप इन चीज़ों को इंक्लूड कर सकते हैं। उसमें एक होप पोर्टल है, होप पोर्टल डाल दीजिएगा उसके बारे में। इसके अलावा chief minister self employment scheme, महिला उद्यमी विशेष प्रोत्साहन योजना और परचेज प्रेफरेंस पॉलिसी के साथ साथ एमएसएमई 2015, इन सबको लिख दीजिएगा। तो सबसे पहले chief minister self employment scheme क्या है, 2020 में ही इसको इंट्रोड्यूस किया गया है। जो यंग और एस्पायरिंग एंटरप्रेन्योर्स हैं उत्तराखंड के, उनको एमएसएमई एस्टैब्लिश करने के लिए फाइनेंशियल असिस्टेंस दिया जाएगा। 25 लाख तक का असिस्टेंस मिलेगा अगर वो कोई मैन्युफैक्चरिंग यूनिट बना रहे हैं, 10 लाख तक का असिस्टेंस दिया जाएगा अगर वो कोई सर्विस सेक्टर का काम कर रहे हैं। इसी तरीके से महिला उद्यमी विशेष प्रोत्साहन योजना, ये आपने पीछे भी पढ़ी है, महिलाओं के लिए जो स्कीम है, इसमें 25% तक या फिर 25 लाख मैक्सिमम तक जो सब्सिडी है आ, आ, महिलाओं को इंटरेस्ट सब्सिडी जो है वो मिलेगी। इसके अलावा परचेज प्रेफरेंस पॉलिसी, ये अगस्त 2019 में आई है। इसमें सरकार ने क्या किया है कि जो बहुत सारे गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट्स होते हैं, गवर्नमेंट बॉडीज़ हैं, पब्लिक बॉडीज़ हैं, उनको उनको कहा गया है कि वो प्रिफरेबली ऐसे सामान को खरीदेंगे जो एमएसएमई सेक्टर के द्वारा बनाया गया होगा। इससे क्या होगा कि जो government, at least government level पे जो भी परचेजिंग हो रही है तो उसमें एमएसएमई को प्रेफरेंस दी जाएगी। तो इससे एमएसएमई के लिए एक मार्केट भी तैयार हो जाएगा, उनको भटकना नहीं पड़ेगा कि अपने सामान को वो कहाँ बेचें, क्योंकि गवर्नमेंट उनकी सबसे बड़ी बायर जो है वो होगी। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगला है कि उत्तराखंड में रिन्यूएबल एनर्जी का स्टेटस क्या है और यूरेडा जो है वो किन उद्देश्यों के साथ स्थापित किया गया था। Again very important question, syllabus में भी हाईलाइटेड वे में लिखा गया है। ये ज्योग्राफी वाला जो पेपर है उसमें भी आ सकता है, पेपर फोर में भी आ सकता है। इसके अलावा जो साइंस वाला पेपर है, पेपर सिक्स जो है, उसमें भी ये क्वेश्चन आ सकता है कि उत्तराखंड में रिन्यूएबल एनर्जी के जो सोर्सेज हैं वो क्या-क्या हैं और उरेडा जो है वो कब स्थापित हुआ और किन उद्देश्यों के साथ स्थापित हुआ है। तो देखा जाए तो उत्तराखंड में एनर्जी के अच्छे खासे रिसोर्सेज हैं और चाहे हाइड्रो पावर हो या फिर बायोमास हो, सोलर एनर्जी हो, विंड एनर्जी हो, जियोथर्मल एनर्जी हो, सबके ही रिजर्व्स जो हैं वो उत्तराखंड में अवेलेबल हैं। उत्तराखंड की जो छोटी बड़ी स्ट्रीम्स हैं वो ये अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करती हैं कि माइक्रो, मिनी और स्मॉल हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स जो हैं वो लगाए जाएं। पहाड़ों में बहुत सारे छोटी छोटी वाटर स्ट्रीम्स हैं। इन वाटर स्ट्रीम्स का अगर सही तरीके से उपयोग किया जाए तो सरकार की रिपोर्ट कहती है कि 600 मेगावाट तक का पोटेंशियल जो अभी अनटैप्ड है, अभी हमने इस्तेमाल नहीं किया है, तो 600 मेगावाट तक का जो पोटेंशियल है या जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन है थ्रू हाइड्रो पावर वो हम आ, आ, यूज़ कर सकते हैं या फिर भविष्य में उत्पादन कर सकते हैं। तो माइक ये ध्यान में रखिएगा, माइक्रो बहुत छोटे प्रोजेक्ट्स होते हैं, सौ किलोवाट तक के प्रोजेक्ट होते हैं, मिनी सौ किलोवाट से पाँच मेगावाट तक के प्रोजेक्ट होते हैं और स्मॉल जो हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स होते हैं वो पाँच से लेकर पच्चीस मेगावाट तक होते हैं। बड़े जो पावर प्रोजेक्ट्स होते हैं वो उत्तराखंड में हैं, टिहरी वगैरह इत्यादि, लेकिन बहुत सारी नदियां जो हैं वो बहुत छोटी हैं। इसके अलावा ऐसे पहाड़ी क्षेत्रों से गुजरती हैं जहां पर बहुत बड़े डैम या वाटर रिजर्वायर को स्थापित करना कई कारणों से सही नहीं होता है। तो इसलिए ज़रूरी है कि वहाँ पर छोटे-छोटे डैम्स जो हैं या हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट बना दिए जाएं और वो लाभकारी भी होंगे क्योंकि उससे जो रिस्क है वो थोड़ा सा लिमिटेड होगा। आ, दूसरा, उसकी जो कंस्ट्रक्शन कॉस्ट है वो कम होगी क्योंकि एक बहुत बड़ा टिहरी डैम जैसी चीज़ स्थापित करना जाहिर सी बात है कि उसके लिए फंड की आवश्यकता पड़ेगी, टाइम उसमें बहुत अधिक लगेगा। उसके कंपैरिजन में अगर आपको 100 किलोवाट तक का एक प्रोजेक्ट करना है तो जाहिर सी बात है कि उसमें इन्वेस्टमेंट ज़्यादा नहीं है, उसमें टाइम जो कंजम्पशन है वो ज़्यादा नहीं है, प्रोजेक्ट बहुत बड़ा नहीं है, तो ओवरऑल जो रिस्क है वो भी फैक्टर आउट किया जा सकता है। इसके अलावा biomass, agro residue and waste, सरकारी रिपोर्ट के अनुसार उत्तराखंड में करीब करीब 20 million metric ton of agro residue या फिर एग्रो इंडस्ट्रियल प्रोसेसिंग वेस्ट जो है प्रत्येक वर्ष तैयार होता है। यानी कि ये घरों से निकलने वाला एग्रो रेसिड्यू हो सकता है या फिर जो फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज़ होती हैं या फिर इंडस्ट्रीज़ हैं अदरवाइज़, उनसे निकलने वाला जो भी वेस्ट है, एग्रो वेस्ट है, बायोमास है, तो वो एक अच्छी खासी क्वांटिटी में है। अगर हम उसको सही तरीके से यूज़ करें और उसका इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन कर पाएँ तो 300 मेगावाट तक हम लोग यानी कि उत्तराखंड में बायोमास एग्रो रेसिड्यू से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो सकती है। तो 600 मेगावाट का पोटेंशियल हमारा micro mini small hydro power project से है। इसके अलावा 300 मेगावाट का हमारा जो पोटेंशियल है वो बायोगैस से है, क्योंकि हम लोग 20 मिलियन मैट्रिक टन जो कचरा है वो प्रोड्यूस कर रहे हैं प्रतिवर्ष। इसी तरीके से अर्बन, म्यूनिसिपल और इंडस्ट्रियल जो वेस्ट है, लिक्विड और सॉलिड, उसकी भी संभावनाएँ हैं। अब तो इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन के लिए बहुत सारे तरीके जो हैं हमने डेवलप किए हैं। तो वहाँ पर हमारे पास रिपोर्ट कहती है कि करीब करीब थाउजेंड मैट्रिक टन का जो कचरा है वो इंडस्ट्रियल वेस्ट, म्यूनिसिपल वेस्ट की फॉर्म में निकलता है। तो वो चीज़ भी हम लोग टैप कर सकते हैं, उससे भी हम लोग इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन जो है वो कर सकते हैं। इससे एक तो वेस्ट प्रोडक्ट की रिसाइकलिंग हो जाएगी और दूसरा क्या होगा, पावर जनरेशन हो जाएगी। इसी तरीके से सोलर एनर्जी, सोलर एनर्जी काफ़ी इंपॉर्टेंट है उत्तराखंड के लिए। उत्तराखंड एक हिली स्टेट है, हिल के बेनिफिट्स होते हैं। हिल के बेनिफिट्स क्या होते हैं, कोहरा वगैरह नहीं होता है और ऐसी हिल्स जो साउथ फेसिंग होती हैं वहाँ पर काफ़ी अच्छा पोटेंशियल होता है सोलर एनर्जी यूज़ करने का। हमारी एक पॉलिसी भी है जिसका नाम है उत्तराखंड सोलर एनर्जी पॉलिसी 2013, जो हम थोड़ी देर में भी डिस्कस करते हैं। तो इससे भी हमारे पास एक अच्छा पोटेंशियल है। इसी तरीके से विंड पावर, हालांकि ये बहुत बड़ा हमारे पास इसके ऑप्शंस तो नहीं है, बट स्टिल बहुत सारे जो प्लेन एरियाज़ हैं या हिल्स भी जहाँ पे तेज़ हवाएं चलती है वहाँ पर इसका जो यूज़ है वो किया जा रहा है। इससे रिलेटेड जो प्रोजेक्ट्स हैं वो अंडर डेवलपमेंट हैं। इसके अलावा जियोथर्मल पावर, ज़मीन के नीचे से जो गर्मी निकलती है उसको हम लोग कन्वर्ट करके इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर सकते हैं। और उत्तराखंड में बहुत सारे ऐसे जगह हैं, तपोवन हो गया, यमुनोत्री हो गया, गगनानी हो गया, बद्रीनाथ में गर्म पानी नैनीताल के पास है, कपकोट और गौरीकुंड, ये सारी सारी जगहें हैं जहाँ पर आपको ऐसे गर्म पानी के जो स्रोत हैं वो देखने को मिलेंगे। जियोथर्मल जो एनर्जी है वो आपको देखने को मिलेगी। तो अगर हम आ, उसको भी चाहें, है ना, और प्रोजेक्ट चल रहे हैं, स्टडीज़ हो रही हैं कि उसका भी इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन हो पाए। अभी ओवरऑल इंडिया में भी जियोथर्मल पावर जो है वो बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं हो रही है, है ना, बहुत ज़्यादा हमने उसको अभी एक्सप्लॉइट नहीं किया है पूरे इंडिया में। इसको लेकर अभी रिसर्च चल रही है, अभी काम चल रहा है। अभी गवर्नमेंट का जो मेजर फोकस है वो सोलर एनर्जी के ऊपर है, नेशनल लेवल पे सोलर एनर्जी के ऊपर है, दूसरे नंबर पर विंड एनर्जी के ऊपर है और फिर बायोगैस और ये जो अर्बन वेस्ट हैं इसके ऊपर है। नेशनल लेवल पे गवर्नमेंट ने बहुत सारी स्कीम्स लॉन्च की गई हैं। इसके लिए रिन्यूएबल परचेज ऑब्लिगेशन एक चीज़ होती है जिसको हम लोग आरपीओ बोलते हैं, कि जो रिन्यूएबल एनर्जी है उसको परचेज किया जाएगा और 15 टू 20 परसेंट तक जो भी एनर्जी कंजम्पशन है वो रिन्यूएबल सोर्सेज से आना चाहिए। तो ये तो हमने खैर उत्तराखंड के कंटेक्स्ट में करा है। आप नेशनल कंटेक्स्ट में भी ये पढ़ कर जाइएगा कि रिन्यूएबल एनर्जी को लेकर गवर्नमेंट की क्या पॉलिसी है। तो एक तो आरपीओ के बारे में पढ़िएगा, रिन्यूएबल परचेज ऑब्लिगेशन के बारे में पढ़िएगा। इसके अलावा एथेनॉल ब्लेंडिंग का जो एक कॉन्सेप्ट आया है, एथेनॉल ब्लेंडिंग का गवर्नमेंट का टारगेट भी है कि 20 परसेंट तक हम लोग एथेनॉल ब्लेंडिंग करेंगे, तो वो एथेनॉल ब्लेंडिंग को लेकर सरकार की क्या योजना है उसको बहुत अच्छे तरीके से पढ़िएगा। तो ये ओवरऑल रिन्यूएबल एनर्जी का जो क्वेश्चन है वो कंफर्म सही है, आएगा ही आएगा। मैंने यहाँ उत्तराखंड कवर किया है, हो सकता है कभी ऐसे आगे क्लास में मैं रिन्यूएबल एनर्जी को लेकर सरकार की जितनी भी योजनाएं हैं केंद्र सरकार की उनको भी आपके साथ डिस्कस करूं और जो टारगेट्स हैं उनको भी डिस्कस करूं, क्योंकि ये एनवायरनमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा एनर्जी जो जनरेशन है, इलेक्ट्रिसिटी पावर जनरेशन, उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अ, सरकार ने एक संगठन बनाया हुआ है, एक एजेंसी बनाई हुई है जिसका नाम है Uttarakhand renewable energy development agency. तो उत्तराखंड स्टेट में जितने भी रिन्यूएबल एनर्जी को लेकर प्रोजेक्ट चलते हैं वो इस एजेंसी के सुपरविजन में ही चलते हैं। जुलाई 2001 में इसको रजिस्टर कराया गया एज अ सोसाइटी। इसकी जो एग्जीक्यूटिव बॉडी होती है उसके हेड प्रिंसिपल सेक्रेटरी सेक्रेटरी होते हैं renewable energy government of Uttarakhand के। इसका हेड ऑफिस जो है वो देहरादून में है और आ, सभी तेरह डिस्ट्रिक्ट में इसके प्रोजेक्ट ऑफिसेस होते हैं। ये नोडल एजेंसी है for renewable energy and energy conservation programmes. तो जितनी भी हैं, जैसे कि ये सोलर एनर्जी को लेकर जो पॉलिसीज गवर्नमेंट की बन रही हैं उसकी नोडल एजेंसी कौन होगी? उरेडा होगी। इसी तरीके से बायोगैस के लिए जो गवर्नमेंट के डिफरेंट प्रोजेक्ट चल रहे हैं तो उसकी नोडल एजेंसी कौन होगी? यूरेडा होगी। तो इस प्रकार से जितने भी रिन्यूएबल एनर्जी के प्रोजेक्ट्स अलग अलग जनपदों में, अलग अलग जिलों में चल रहे हैं, उसकी नोडल एजेंसी जो है वो यूरेडा होगी। तो यूरेडा का काम क्या है कि जितने भी राज्य के भीतर, चाहे वो सोलर एनर्जी को लेकर हो, विंड एनर्जी को लेकर हो, जियोथर्मल हो, बायोगैस हो, या इस प्रकार के जितने भी कार्यक्रम चल रहे हैं उनको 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 जो भी असिस्टेंस होगी वो प्रोवाइड करना, उनकी एक्टिविटीज़ को सुपरवाइज करना, टाइम टू टाइम रिव्यू करना कि वो प्रोजेक्ट जो हैं वो कहाँ तक पहुँचे हैं। इसके अलावा स्टडी करना कि उत्तराखंड में रिन्यूएबल एनर्जी को लेकर और क्या स्कोप है। सरकार की एक योजना जो सोलर एनर्जी को लेकर है, काफ़ी अच्छी योजना है सरकार की और काफ़ी सही चल भी रही है, जिसका नाम है उत्तराखंड सोलर एनर्जी पॉलिसी 2013। इसमें सरकार की योजना क्या थी, 2017 का टारगेट था, खैर ये अब इसको कई बार आगे बढ़ाया गया है कि 500 मेगावाट तक हम लोग सोलर पावर प्लांट लगाएं। इसमें सरकार ने क्या किया है, सरकार ने जो प्राइवेट जो लोग हैं उनको इनवाइट किया है कि प्राइवेट लोग हैं उनको परमिशन दी गई है कि वो अपने खुद के सोलर जो पैनल्स हैं वो डेवलप कर लें और सरकार जो है जो उन्होंने बिडिंग में रेट दिया होगा, फॉर इंस्टेंस अगर कोई पर्सन ए है, उसने सरकार से कहा कि भाई मैं एक सोलर प्लांट लगाऊंगा और मैं आपको सोलर प्लांट से बिजली जो है वो छः रुपये पच्चीस पैसे में बेचूंगा, छः रुपये पच्चीस पैसे में।
तो सरकार ने उसको प्रॉमिस किया है, एग्रीमेंट साइन हुआ होगा, मेमोरेंडम हुआ होगा कि 10 साल तक हम आपसे छः रुपये पच्चीस पैसे में ये बिजली जो है वो खरीदेंगे। तो हो सकता है कि ए का जो उत्पादन है, जो उसकी कॉस्ट है वो चार रुपये पड़ रही है, सरकार उससे दो रुपये पच्चीस पैसे ऊपर खरीद रही है, तो ये इसका प्रॉफिट है। तो इससे टू इन वन काम हो गया। एक तो ये हो गया कि जो एम्प्लॉयमेंट जनरेशन है वो हो रहा है। दूसरा क्या हो रहा है कि सरकार को मतलब इन्वेस्टमेंट की रिक्वायरमेंट नहीं है इसमें, क्योंकि इन्वेस्टमेंट सरकार जिन लोगों को ये कॉन्ट्रैक्ट देगी वो लोग इन्वेस्ट करेंगे। और साथ ही सरकार ने जो बैंक्स हैं उन बैंक्स को बोला है कि आप सब्सिडी प्रोवाइड करें, इनको इंटरेस्ट फ्री सब्सिडी प्रोवाइड करें, लैंड की 143 जो परमिशन होगी वो ऑटोमेटिक हो जाएगी। इस तरीके से तमाम चीज़ें जो हैं वो आ, सरकार के द्वारा जो है इस टाइप के तमाम इंसेंटिव्स जो हैं वो लोगों को दिए गए हैं। तो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी बढ़ेगी, सरकार को इन्वेस्टमेंट नहीं करना पड़ेगा और जो रिन्यूअल परचेज ऑब्लिगेशन का टारगेट है वो पूरा हो पाएगा, क्योंकि सरकार जो है इस सोलर एनर्जी को खरीदेगी और फिर इसका डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो जो लोकल हाउस होल्ड्स हैं या फिर जो लोकल इंडस्ट्रीज़ होंगी, जो भी कुछ होगा वहाँ पर इसको डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। तो सरकार की अपनी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं रह जाएगी, सरकार को बस इंसेंटिव प्रोवाइड करना है, कंडीशंस इस तरीके से बनानी है कि जो प्राइवेट प्लेयर्स आएँ वो आएँ, वो इन्वेस्ट करें, वो जनरेट करें, वो भी जो भी टेक्नोलॉजिकल नो how है वो लेकर आएँ और हम सरकार जो है वो उनसे एक फिक्स अमाउंट पे खरीदेगी जो बिडिंग में उन्होंने तय किया हुआ है। तो इस तरीके से ये काफ़ी अच्छी स्कीम जो है वो सरकार की है और काफ़ी अच्छी चल भी रही है। <clears throat> कई बच्चों ने रिक्वेस्ट की थी कि सर एक क्वेश्चन बनाइए, हायर एजुकेशन का स्टेटस क्या है उत्तराखंड में। ये हमारे सिलेबस में भी स्पेसिफिकली लिखा गया है और बहुत सारे बच्चों को दिक्कत आई, इंस्टीट्यूट के बच्चों को दिक्कतें आई हैं, टेस्ट सीरीज़ के बच्चों को। ये हायर एजुकेशन का जो स्टेटस है उसको लेकर कोई मटेरियल नहीं है, कोई कंटेंट नहीं है। तो मैंने फिर वो बनाने की कोशिश की आप लोगों के लिए। तो ये बेसिकली हायर एजुकेशन के लिए है। इसमें जो भी आप डेटा देखेंगे, जो भी आप ये पढ़ रहे हैं वो सिर्फ हायर एजुकेशन के लिए है, यानी कि ट्वेल्थ के बाद के एजुकेशन के लिए है। तो अलग अलग सोर्सेज से मैंने रिलायबल सोर्सेज से गवर्नमेंट के जो रिपोर्ट्स हैं वहाँ से ये चीज़ें इकट्ठी की हैं। उत्तराखंड जो है वो ट्वेंटी यूनिवर्सिटीज़ हैं लगभग लगभग उत्तराखंड के पास, और इस तरीके से बारहवें नंबर पर उत्तराखंड आता है। इसके अलावा उत्तराखंड की जो स्टेट पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ हैं उनकी संख्या छः है, इस नाते उत्तराखंड अठारहवें नंबर पे आता है। उत्तराखंड में जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ हैं, स्टेट हो प्राइवेट हो, वो पूरी यूनिवर्सिटीज़ का 3.1 परसेंट है। तो इस तरीके से देखा जाए in terms of number of colleges and universities Uttarakhand जो है वो एक सही जगह पर है।
उत्तराखंड में 395 कॉलेजेस हैं और इंडिया में जितने भी कॉलेजेस हैं उसका 1.3 परसेंट जो है वो उत्तराखंड में है। इस नाते उत्तराखंड सत्रहवें नंबर पर आता है। इन टर्म्स ऑफ एक्सेस यानी कि पर पॉपुलेशन वाइज कितने कॉलेजेस हैं, तो पर लाख पॉपुलेशन के ऊपर हमारे पास बत्तीस कॉलेज हैं, यानी कि एक लाख की जो आबादी है वो बत्तीस है, जो अगर हम कंपेयर करें तो जो इंडिया का डेटा है उससे काफ़ी बेहतर है। ऑल इंडिया लेवल पे देखा जाए तो एक लाख की आबादी के ऊपर सिर्फ पच्चीस कॉलेज हैं, तो हमारे पास एक लाख आबादी के ऊपर बत्तीस कॉलेज हैं, यानी कि सात कॉलेज अधिक हैं। इसी तरीके से देखा जाए in terms of average enrolment per college, कितने एक कॉलेज में कितने छात्र हैं, तो उत्तराखंड में वन ज़ीरो सिक्स वन है। अगेन ये भी जो ऑल इंडिया स्टेटस है उससे काफ़ी बेहतर है। ऑल इंडिया में प्रत्येक कॉलेज पर कॉलेज सात सौ तीन छात्र हैं, हमारे यहाँ पर कॉलेज one zero six one students हैं। अगेन ये अच्छा नंबर है। इसी तरीके से देखा जाए जो रेगुलर मोड में आ, आ, बच्चे पढ़ते हैं, प्राइवेट वगैरह अलग हो गया, जो रेगुलर मोड में हैं वो 3.68 लाख स्टूडेंट्स हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट कंपैरेटिव डेटा हो गया between Uttarakhand state and India. और आप देखें तो इन चीज़ों में उत्तराखंड जो है वो काफ़ी बेहतर स्थिति में है। हालाँकि इंटरनली देखा जाए और कुछ और चीज़ों में देखा जाए तो शायद हम उतने बेहतर ना हों। जितने भी कॉलेजेस हैं उसमें से 92 जो हैं वो किसी न किसी यूनिवर्सिटी से अफिलिएटेड हैं। इसके अलावा जो बाकी हैं वो अलग अलग जगहों से एफिलिएटेड हो सकते हैं। उत्तराखंड के कॉलेजेस में देखा जाए तो प्राइवेट कॉलेजेस जो हैं अनएडेड वो डोमिनेंट हैं 48.8 परसेंट, फोर्टी थ्री परसेंट जो है वो गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं और 8.2 प्राइवेट हैं, एडेड हैं, राइट। तो ये प्राइवेट अनएडेड थे जो सबसे ज़्यादा हैं 48.8 परसेंट, गवर्नमेंट कॉलेज forty three point, forty three percent है और प्राइवेट एडेड कॉलेज जो है वो 8.2 परसेंट है। तो इस तरीके से ये कॉलेज के आ, का, का स्टेटस हो गया। अगर हम एनरोल्ड की मेंट की बात करें, यानी कि कितना एनरोलमेंट रेट है, एनरोलमेंट रेट कितना हो, क्या होता है, मतलब अगर 100 बच्चे हैं कॉलेज जाने लायक और 50 ही कॉलेज जा रहे हैं तो हम कहेंगे एनरोलमेंट रेट जो है वो 50 परसेंट है, राइट। तो in terms of gender enrolment जो है वो 49.3 परसेंट है मेल का और 50.7 परसेंट है फीमेल का, यानी कि 50.7 परसेंट जो फीमेल हैं वो जा रही हैं ना, मतलब जो एनरोलमेंट हो रहा है टोटल उसमें से फीमेल जो हैं वो ज़्यादा एनरोल कर रही हैं हायर स्टडीज़ के लिए कंपैरेटिवली, है ना। मेल जो है 49.3 परसेंट ही है। इस तरीके से देखा जाए तो हमारा gross enrolment ratio for female 32.3 percent है और 31.1 परसेंट है मेल। ये ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो क्या हुआ, 100। अगर 100 मेल हैं तो रिपोर्ट कहती है कि मतलब 100 अगर फीमेल हैं तो उसमें से 32.3 फीमेल जो है वो हायर स्टडीज़ के लिए जा रही हैं, जबकि पुरुषों में सिर्फ 31.1 परसेंट जो है वो हायर स्टडीज़ के लिए जा रहे हैं। तो इस तरीके से देखा था जेंडर पैरिटी में, जेंडर पैरिटी में थोड़ा फीमेल ओरिएंटेशन ज़्यादा है, यानी कि 1.0 परसेंट है, जो ऑल इंडिया लेवल से बेटर है। यानी कि ऑल इंडिया लेवल पे अगर 100 पुरुष हैं तो सिर्फ 88 महिलाएं हैं।
जबकि उत्तराखंड में अगर 100 पुरुष हैं तो 107 महिलाएँ हैं, राइट, हमारे कॉलेजेस में। दो एनरोलमेंट की बात की जाए तो तो कहने का सिंपल मतलब क्या हुआ, ज़्यादा महिलाएँ इकतीस बत्तीस पॉइंट तीन परसेंट महिलाएँ जो हैं वो हायर स्टडीज़ को प्रेफर कर रही हैं, जबकि मेल्स जो हैं वो thirty one point one percent है। ऐसा वो माइग्रेशन का इशू, रोजगार होता ही है, आपको मालूम है कि उत्तराखंड में कम उम्र में ही बच्चे जो हैं वो पढ़ाई छोड़कर काम की तलाश में निकल जाते हैं, होटलों में, टूरिज्म इंडस्ट्री में, फैक्ट्रीज़ में, इंडस्ट्रीज़ में, इन सब चीज़ों में निकल जाते हैं, जबकि महिलाएँ घर में ही रहती हैं तो थोड़ा वो परस्यू कर लेती हैं। इसी तरीके से देखा जाए तो ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो में उत्तराखंड सातवें नंबर पे है, काफ़ी अच्छा एनरोलमेंट रेशियो है हमारा। और सोशल ग्रुप के हिसाब से देखा जाए तो वो भी सही है, एससी में 17.2 परसेंट है, जबकि एसटी पॉपुलेशन में 40.2 परसेंट है, यानी कि टोटल जो एससी पॉपुलेशन है उसका 17.2 जो उस ग्रुप में आता है वो, और एसटी पॉपुलेशन 40.2 है, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। इसी तरीके से देखा जाए जेंडर पैरिटी एससी में भी हाई है और एसटी में भी हाई, यानी कि जेंडर पैरिटी फीमेल जो हैं वो ज़्यादा हैं ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो में कंपैरेटिवली मेल की तुलना में, तो वो ओवरऑल सभी कम्युनिटीज़ में है, बैकवर्ड कम्युनिटीज़ को छोड़कर वो सभी कम्युनिटीज़ में, चाहे वो जनरल कैटेगरीज हो, एससी हो या एसटी हो। यानी कि जनरल कैटेगरी में देखेंगे आप 1.07 था, एससी में 1.01 है, एसटी में 1.06 है। तो इन टर्म्स ऑफ एनरोलमेंट क्या हमारे पास स्टैट्स निकल कर आते हैं, हम ये कह सकते हैं कि हमारे कॉलेजेस में 50.7 परसेंट महिलाएँ हैं, 49.3 परसेंट पुरुष हैं, यानी कि महिलाएँ हमारे कॉलेजेस में ज़्यादा हैं। दूसरी जो चीज़ हम लोग पता लगा सकते हैं वो ये है कि जितनी भी महिलाएँ हैं उसमें से 32.3 परसेंट जो हैं वो हायर स्टडीज़ के लिए जा रही हैं, जबकि मेल्स 31.1 परसेंट ही हैं, जो नेशनल लेवल पे जो स्टैट्स हैं उनसे बेहतर है। अब पीटीआर देखते हैं, पीटीआर क्या होता है, प्यूपल टीचर रेशियो होता है। तो उसमें अगर हम देखें तो 17.7 स्टूडेंट्स के ऊपर हमारे पास एक टीचर है। इसमें हम लोग ऑल इंडिया लेवल से थोड़ा सा पीछे हैं। ऑल इंडिया लेवल पे 13 स्टूडेंट्स पर एक टीचर है। इसी तरीके से देखा जाए हमारा जो टीचिंग स्टाफ है, नॉन टीचिंग स्टाफ है, वो 0.24 हमारे पास टीचिंग स्टाफ है, 0.24 लाख, और 0.21 लाख नॉन टीचिंग स्टाफ है जो असिस्टेंस वगैरह इस टाइप के काम को करता है। इसके तरीके से देखा जाए टीचर पर कॉलेज हमारे यहाँ 60.1 है, नॉन टीचिंग स्टाफ जो है 34.5 पर कॉलेज देखा जाए। 62 of the teaching post are at level of lecture assistant और 12 परसेंट जो है वो रीडर और असिस्टेंट प्रोफेसर की है। अराउंड 10 परसेंट स्टाफ जो है वो टेम्परेरी है, 5 परसेंट जो है वो डिमॉन्स्ट्रेटर ट्यूटर है। तो ये कुछ टीचर्स को लेकर है, उनकी अवेलेबिलिटी को लेकर है। अब देखते हैं कि कमी क्या है हमारे यूनिवर्सिटीज़ की, हमारे कॉलेजेस की, हमारे हायर एजुकेशंस की।
सबसे पहले तो इंफ्रास्ट्रक्चर की शॉर्टकमिंग है। हमारे यहाँ जो कॉलेजेस हैं बहुत रिमोट सेंटर्स में लोकेटेड हैं और वहाँ पर जो बेसिक कम्युनिटीज़ हैं वो नहीं मिल पाती हैं। बेसिक कम्युनिटीज़ में देखा जाए तो वहाँ पर प्रॉपर टॉयलेट्स नहीं होते हैं, डिसेबल्ड स्टूडेंट्स के लिए रैंप नहीं होते हैं, फीमेल स्टूडेंट्स के लिए स्पेशल टॉयलेट्स वगैरह जैसी चीज़ें नहीं होती हैं। कई जगहों पे देखा जाए तो लाइब्रेरी नहीं होती है, जो basic health assistance colleges level पे मिलना चाहिए वो अवेलेबल नहीं हो पाता है और तमाम तरीके की लैब जो हैं वो प्रॉपरली मेंटेन्ड नहीं हैं और लैब में जो इंस्ट्रूमेंट्स रखे गए हैं वो आउटडेटेड हो चुके हैं, वो अपडेटेड नहीं हैं। तो ये तमाम तरीके की दिक्कतें हैं। इसी तरीके से ये जो यूनिवर्सिटीज़ हैं वो इंटरकनेक्टेड नहीं हैं। आजकल सिस्टम शुरू हो गया है कि बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो किसी न किसी नेशनल यूनिवर्सिटी से, कॉलेजेस से इंटरकनेक्टेड होती हैं ताकि जो कोर्सेज हैं उनको एक्सचेंज किया जा सके। यानी कि आप किसी एक पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं पर आप किसी दूसरी यूनिवर्सिटी जिससे आपकी यूनिवर्सिटी का कुछ एसोसिएशन एग्रीमेंट या मेमोरेंडम है तो वहाँ क्लासेस भी अटेंड कर सकते हैं। तो इस टाइप की जो फैसिलिटीज़ हैं वो अभी भी हमारी यूनिवर्सिटीज़ में अवेलेबल नहीं हैं। इसी तरीके से हमारे पास जो टीचिंग स्टाफ है वो कम है, एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ है वो कम है। पहाड़ों में जाहिर सी बात है जो कॉलेजेस हैं तो कई बार जो टीचर्स हैं हायर, खासकर जो हायर लेवल की फैकल्टीज़ हैं वो प्रेफर नहीं करती हैं वहाँ जाकर पढ़ाना। इसके अलावा ट्रेडिशनल लाइब्रेरी मटेरियल नहीं होता है, ऑनलाइन लाइब्रेरी फैसिलिटीज़ जो हैं हमारे कॉलेजेस में नहीं हैं, इंटरनेट कनेक्टिविटी हमारे रूरल सेंटर्स में नहीं है। इसी तरीके से ऑनलाइन ओपन रिसोर्सेज कैसे पहुँचेंगे, क्या पहुँच सकते हैं, कौन-कौन से ऑनलाइन कोर्सेज हो सकते हैं, इसके बारे में भी लोगों को जानकारी नहीं है। यूनिवर्सिटीज़ का बजट जो है वो काफ़ी कम है, फर्नीचर्स नहीं है, इक्विपमेंट्स नहीं हैं, बुक्स जो हैं वो नहीं हैं। अभी भी पुराना जो सिस्टम है ब्लैक बोर्ड का, चौक का, वो चल रहा है और उसके रिसोर्सेज भी काफ़ी कम हैं। स्मार्ट क्लासेस जैसा कॉन्सेप्ट जो है ना, जो कई जगहों पर डेवलप हो चुका है, वो हमारी बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ में अभी भी एब्सेंट है। अभी भी वही ट्रेडिशनल एक ब्लैक बोर्ड होगा, चौक से लिखा जाएगा। तो जो प्रोजेक्टर्स होते हैं, स्क्रीन्स होती हैं, पीपीटी प्रेजेंटेशंस होते हैं, थ्री डी प्रेजेंटेशंस होते हैं, स्मार्ट क्लासेस, इन सब चीज़ों का इस्तेमाल अभी भी हमारे कॉलेजेस में नहीं हो पा रहा है। इसी तरीके से हमारे कॉलेजेस की एक बहुत बड़ी कमी क्या है कि यहाँ पर काउंसलिंग की और करियर गाइडेंस की काफ़ी दिक्कत है। अधिकतर यूनिवर्सिटीज़ में, कॉलेजेस में ऐसा कोई सेल नहीं बना है जहाँ पर स्टूडेंट जाकर करियर गाइडेंस ले पाएँ या कैंपस प्लेसमेंट जैसी फैसिलिटीज़ हैं वो ले पाएँ। इसके अलावा ग्रीवेंस सेल नहीं है बहुत सारी जगहों पे, कई जगहों पर इक्वल अपॉर्चुनिटी सेल जो मैंडेटरी है वो चीज़ें स्टैब्लिश नहीं हो पाई हैं। तमाम तरीके की दिक्कतें जो हैं वो हमारी यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो फेस कर रही हैं। तो in terms of number of colleges Uttarakhand का स्टेटस काफ़ी बेटर है। In terms of gross enrolment ratio काफ़ी बेटर है, लोग स्कूल में कॉलेजेस में पढ़ना चाहते हैं, पढ़ने आते हैं।
पर in terms of infrastructure, in terms of faculties, in terms of teachers, in terms of innovative methods of teaching, यहाँ पर हम लोग अभी भी काफ़ी पीछे हैं। तो ये सारे स्टैट्स हैं, ये मैं आपके साथ टेलीग्राम में भी शेयर करूँगा। तो ये चार क्वेश्चन हमने डिस्कस किए हैं। आ, कल भी क्लास होगी, धीरे धीरे हम लोग ज़्यादा बढ़ाएंगे इन चीज़ों को ना, पर ये लंबे लंबे क्वेश्चंस थे। आ, हो सकता है कि एक सिक्सटीन मार्कर क्वेश्चन बन जाए या फिर छोटे छोटे जैसे ये स्कीम्स हैं टू मार्कर क्वेश्चन भी बन सकता है, या फिर फाइव मार्कर एमएसएमई को लेकर फाइव मार्कर भी बन सकता है, किसी स्कीम को लेकर टू मार्कर क्वेश्चन भी बन सकता है, एट मार्कर भी बन सकता है। पर ये सारे क्वेश्चन जो है वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैं क्वेश्चनिंग की नंबरिंग उसी तरीके से करता हुआ चल रहा हूँ। जैसे चार मैंने आ, पहले कराए थे, चार मैंने आज कराए, तो टोटल क्वेश्चन जो है वो आठ हो गए हैं। इनको अच्छे तरीके से रिवाइज करिए। मेरा पर्पज़ है कि आपको फोर्टी, फिफ्टी, सिक्सटी जितना भी हो पाए, जितना भी मेरे को टाइम अलाउ करे, आ, मैं आपको ये क्वेश्चंस कराऊंगा विद फुल डेडिकेशन। आप लोगों का रिस्पांस मुझ तक पहुंच चुका है, आपके लिए काम की चीज़ें हैं, आपको पसंद आ रही हैं, ये बहुत अच्छी बात है। और मैं भी कोशिश करूंगा कि बहुत आलतू फालतू चीज़ें ना लाकर कि मैं अननेसेसरी आपके सामने कोई बहुत मुश्किल क्वेश्चन ले आऊँ और आपको बताऊँ कि देखो आपकी तो तैयारी नहीं है। मेरा वो पर्पस नहीं है। मेरा पर्पस सिर्फ ये है कि अगर कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो वो आपसे छूट ना रहा हो बस। तो अगर छूट रहा हो तो कम से कम आप इस क्लास में बैठकर आपके कानों से निकल जाए। कई बार क्या होता है कि अगर आप टीचर की बात को ढंग से सुन रहे होते हैं तो एग्जामिनेशन में उसकी बताई हुई बातें जो हैं वो आपको एकदम रिकॉल हो जाती हैं। तो इन दस पॉइंट में से, जैसे कि हायर एजुकेशन को लेकर आपके मैंने आपको पॉइंट्स बताए, तो आपको हल्का सा भी रिकॉल हो गया कि हाँ सर कह रहे थे कि thirty two percent female enrolment है, thirty one percent male enrolment है, तो इतना आपका काम चल जाएगा। आप दो तीन फैक्ट्स भी लिख कर आ जाएंगे ना तो आपका काम पल जाएगा, मेरा पर्पस सॉल्व हो जाएगा। मैं इसीलिए आ रहा हूँ कि अंतिम समय में जो भी आपकी सहायता हो पाए मैं कर पाऊँ। धन्यवाद। कोई भी क्वेश्चन होगा कमेंट बॉक्स में लिखिएगा।